आज के वीडियो में आपको बताएंगे कि आपका ट्रेन जो है कहाँ पे है, उसका स्टेटस कैसे चेक करेंगे। तो आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, जिस एप्लीकेशन का नाम है इक्सिगो ट्रेन स्टेटस, जो यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको जिस भी लैंग्वेज में आपको ये चलाना है उस पर आपको क्लिक करके आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपसे यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगेगा, तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर को फिल कर देना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अलाउ करना है। जो भी आप मोबाइल नंबर डालेंगे उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे वाइल द एप्लीकेशन ऐप पे क्लिक करना है। तो ये एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से इसका होम पेज दिखेगा। तो आपको यहाँ पे रनिंग स्टेटस और पीएनआर स्टेटस यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद अगर आपने टिकट बुक कर रखा है तो आपको पीएनआर नंबर मिला होगा, तो पीएनआर यहाँ पे स्टेटस दिया हुआ है, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे 10 अंक का पीएनआर नंबर डालेंगे और सर्च करेंगे तो आपका ट्रेन का स्टेटस जो आप बहुत ही आसानी से अपना ही ट्रेन का स्टेटस देख सकते हैं। उसके बाद अगर आपको कोई और गाड़ी का स्टेटस चेक करना है तो यहाँ पे रनिंग स्टेटस का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए फ्रॉम और टू का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको जिस भी स्टेशन से जिस स्टेशन का आपका स्टेटस देखना है कि गाड़ी आपका कहाँ है, तो इसमें उस स्टेशन का नाम आपको सिलेक्ट करना है और टू में जहाँ तक को आपको देखना है यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है और सर्च ट्रेन का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपको बहुत सारे ट्रेन नंबर और ट्रेन का नाम यहाँ पे देख सकते हैं। आपको जिस भी ट्रेन का आपको स्टेटस चेक करना है उस पर क्लिक करेंगे तो उसका स्टेटस जो बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं। अगर इससे भी आसान तो आप बैक आएंगे। अगर आपको ट्रेन नंबर और नाम अगर ट्रेन का आपको पता है तो यहाँ पे देखिए find by number and name दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और आपको इसमें नाम पता है तो नाम लिखेंगे, ट्रेन नंबर पता है तो ट्रेन नंबर लिखेंगे और ट्रेन नंबर और चाहे नाम अपना लिखने के बाद उसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उसका स्टेटस जो है यहाँ पे बहुत आसानी से आप देख सकते हैं। बहुत ही आसानी से उसका स्टेटस आप देख सकते हैं कि आपका ट्रेन जो है कहाँ पे आई हुई है, अगले स्टेशन पे कब तक आ जाएगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।